India के अंदर कोई Electricrevolution यहाँ पर आ रहा है? वेल, देखा जाए तो अगर आप फोर व्हीलर्स में देखोगे तो शायद वहाँ पे आपको कभी देखने को ना मिले। लेकिन कई बार मैंने पास्ट में बात करी कि India के अंदर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर के अंदर रिवोल्यूशन आ रहा है। लेकिन आज इस वीडियो के अंदर इसके अंदर थोड़ा डिटेल में जानते हैं क्या वाकई में क्या चीजें डेवलप हो सकती हैं, क्या उनके अंदर कुछ एडवांसमेंट आ सकते हैं और क्या आने वाले समय में सड़क पे चलने वाले जितने भी कार्स है, Bikes है, Scooters हैं, सबके अंदर आपको क्या electric vehicle देखने को मिल सकते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कार्स की। ग्लोबल लेवल पे कार्स के अंदर Electricrevolution आया था और वहां पे टेस्ला जैसी कंपनी ने इसे यहाँ पे लीड किया था। सिंपल सा रीजन ये था कि आपको ऐसी कार यहाँ पे निकाल कर देंगे जिसके अंदर आपको काफी ज्यादा फीचर मिलेंगे और आपको एक फ्यूचरिस्टिक व्हीकल देखने को मिलेगा। ये एक ऐसी चीज थी जो यहाँ पे टेस्ला जैसी कंपनी ने प्रॉमिस करी थी और उन्होंने वो चीज वहां पे डिलीवर करी कि कार के अंदर आपको वो सारी चीजें मिलेंगी जिसके कारण से वो एक सक्सेसफुल ग्लोबल कार मेकर बने। हालांकि India में टेस्ला जैसी कंपनी नहीं आती है और India में इलेक्ट्रिक गाड़ी का जो ट्रेंड होता है यहाँ पे टाटा जैसी कंपनी ने शुरू किया था, जिन्होंने टाटा नेक्सॉन EV के साथ इसे शुरू किया और उसके बाद उनका एक पूरा लाइनअप यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है। लेकिन अभी भी कार्स के साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम ये कि कई सारे लोग सोचते कि अगर हम एक ElectricCar लेंगे तो हम एक पैसा बचा पाएंगे, जबकि ElectricCars के मामले में ऐसी बात सच नहीं है। सबसे पहले तो नॉर्मल जो इतनी भी ElectricCars मार्केट में यहाँ पे कोई भी सब्सिडी आपको देखने को नहीं मिलती है। ये जो भी डायरेक्ट सब्सिडीज होती है जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है ज्यादातर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के लिए प्रोवाइड करती है। टू व्हीलर, थ्री व्हीलर्स और जो कमर्शियल व्हीकल्स होते हैं वहां के लिए कुछ है। लेकिन डायरेक्टली जो फोर व्हीलर्स आप खरीदते हैं वहां पे कोई सब्सिडी नहीं है। यानी कि आमतौर पे कोई भी कार आप खरीद रहे हैं तो उसके लिए आपको चार से पांच लाख रुपए ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, उसके बाद उसका एक इलेक्ट्रिक वर्जन यहाँ पे ले पाएंगे। ये एक नॉर्मल सी चीज है जो आपको अक्रॉस the lineup देखने को मिलता है, यानी एक पेट्रोल वर्जन सस्ता होगा, एक जो EV वर्जन होगा वो महंगा होगा। लेकिन फिर भी लोग सोचते कि चलो ले लेंगे, इलेक्ट्रिसिटी से कार चलाएंगे तो कॉस्ट तो कम आएगी। वेल, बात कुछ हद तक सही है, लेकिन ये तब तक सही है जब आप अपने घर में चार्ज कर रहे हैं। अगर आप गाड़ी को अपने घर में रखते हैं, घूम फिर के आते हैं और वापस अपने घर में चार्ज करते हैं, तो वो शायद आप अपनी कार का पैसा निकाल लो और उस पैसे को सेव कर लें। लेकिन जब हम बात करते हैं पब्लिक Charging इंफ्रास्ट्रक्चर की, वो इतना ज्यादा कॉस्ट एफिशिएंट नहीं होता। और इन द एंड यहाँ पे कई बार देख के लगता है कि इससे बेटर तो मैं एक पेट्रोल कार ले लूँ, सीएनजी कार ले लूँ, वहां पे मैं ज्यादा पैसा बचा लूंगा। वेल, ये एक फंडामेंटल चीज है क्योंकि India के अंदर पब्लिक Charging नेटवर्क जो है वो थोड़ा सा भी महंगा भी लगता है। इसके साथ ही पब्लिक Charging स्टेशन जो है वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड है, मेंटेन नहीं है, और शायद गवर्नमेंट को शायद ये बात अब जाके समझ में आ गई। इस वजह से जो पीएम ई ड्राइव यहाँ पे लेकर आए उसके अंदर यहाँ पे सब्सिडी प्रोवाइड कर रहे थे टू व्हीलर को, थ्री व्हीलर्स को, लेकिन पहली बार इलेक्ट्रिक जो Charging स्टेशन होते हैं वहां पर भी सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है। होपफुली India के अंदर Electric Charging स्टेशन थोड़े से ज्यादा पॉपुलर हो, क्योंकि अगर एक कार लेके अगर आप निकले तो एटलीस्ट आपको Charging कहां पे करनी है इसका हेडेक ना हो। लेकिन वहीं बात करें जब मैं टू व्हीलर्स के बारे में बात करता हूं तो कहानी बिल्कुल अपोजिट हो जाती है। टू व्हीलर्स में सबसे पहली चीज क्या है कि कोई भी इंसान जो एक इलेक्ट्रिक टू व्हीलर चलाएगा ना, वो दिन भर चलाएगा, रात को वापस अपने घर में आएगा और फिर रात को आपस में चार्ज कर सकता है। और ये सबसे बड़ा एडवांटेज है इसके साथ। ये बिल्कुल मोबाइल फोन जैसा है कि आपने सुबह मोबाइल फोन फुल चार्ज करके निकले, दिन भर आपने काम किया, घूमे फिरे, सारी चीजें करी, रात को बैटरी खत्म होने वाली है, घर पे आए Charging पे लगा दिया। बिल्कुल ऐसे ही कंसेप्ट इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के साथ हुआ, जिस कारण से इंडिया में जो पेनिट्रेशन होता है इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स का वो बढ़ गया है। काफी सारी कंपनीज है, काफी सारे रीब्रांडेड Scooters भी है, कई सारे स्टार्टअप्स भी है जो इस मामले में कूद रहे हैं, क्योंकि इंडिया एक पहली ऐसी कंट्री बनी है जहां पे इलेक्ट्रिक टू व्हीलर रिवोल्यूशन हो रहा है और इस टाइप का रिवोल्यूशन यहाँ पे हमने चाइना जैसी कंट्री के अंदर भी नहीं देखा। खैर बात की जाए तो इलेक्ट्रिक की जो गाड़ी होती है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं, कुछ समय पहले तक महंगे हुआ करते थे, वहां पे सब्सिडी ज्यादा देनी पड़ती थी तब जाके सस्ता होता था। एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं, Ather कंपनी ने जब अपना पहला स्कूटर निकाला था उसकी प्राइसिंग रखी थी डेढ़ लाख रुपए, लेकिन उसको बनाने की कीमत ही इतनी ज्यादा थी कि वो पांच लाख का पड़ता था। अब धीरे धीरे उसकी कॉस्ट कम आई। आज से दो साल पहले भी बैटरी की जो कॉस्ट होती थी वो सत्तर अस्सी हजार रुपए होती थी, अब जाके वो तीस चालीस हजार रुपए तक आई है। वो भी तब जब हम इंडिया में उसे बना भी नहीं रहे। अभी जब हम उसे इंडिया में बनाना शुरू करेंगे और बैटरी पैक्स और बैटरी सेल्स बनेंगे तब कीमतें और डाउन होंगी। इसके साथ ही बात करें तो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर में मैंने देखा कि ओला इलेक्ट्रिक कंपनी थी जिसने 2022 से जनवरी से बेचना शुरू किया स्कूटर, लेकिन उसके बाद एक इंपैक्ट मैंने इंडस्ट्री में देखा कि जितनी भी टू व्हीलर बनाने वाली कंपनीज थी सब इलेक्ट्रिक की रेस में कूदी। सबसे पहले बात करें तो हीरो मोटोकॉर्प जिसका ElectricScooter नहीं आता था, उसकी तरफ से आपको हीरो विडा जैसा ब्रांड देखने को मिला जिसके अंदर आपको रिमूवेबल बैटरी देखने को मिली। बजाज चेतक की अवेलेबिलिटी काफी कम होती थी, वो यहाँ पे काफी तेजी से पॉपुलर हुआ। और आज के समय में बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो बजाज चेतक की बिल्ड क्वालिटी, राइड क्वालिटी सबसे बेस्ट है। ऐसी बात करें तो टीवीएस का iQube आता था, लेकिन पूरा प्रोडक्ट उन्हें चेंज करना पड़ा ओला की एंट्री के बाद। TVS iQUBE अच्छा है, लेकिन आज 2024 के हिसाब से देखें तो थोड़ा सा आउटडेटेड हो चुका है। इसके साथ ही बात करें तो Ather जैसी कंपनी को भी मल्टीपल प्रोडक्ट्स निकालने पड़ गए, उन्हें भी एक्सपेंड करना पड़ गया और इनडायरेक्ट वे में बात करें तो सबकी जो सेल्स होती है वो यहाँ पे बढ़ गई। लेकिन इसका नुकसान यहाँ पर क्या हुआ कि इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी जो रहती है थोड़ी सी यहाँ पे नहीं रहती है, इसको लोगों को समझने में, यूज करने में थोड़ा सा समय लगता है, क्योंकि ElectricScooter, electric vehicle को चलाने का तरीका थोड़ा सा यहाँ पे अलग रहता है। इसके साथ ही देखा जाए तो ये टेक्नोलॉजी थोड़ी सी डिफरेंट और एडवांस रहती है, इसलिए ElectricScooter, ElectricCar के साथ एक प्रॉब्लम देखी से आप किसी भी सड़क पे जो किनारे पे जो सर्विस सेंटर, जो रिपेयर, जो मैकेनिक्स होते हैं ना, वहां पे आप रिपेयर नहीं करवा सकते। इनको अगर आपको रिपेयर अगर करवाना है तो आपको कंपनी के ऊपर रिलाई करना पड़ेगा। पिछले दो तीन साल में जितने ज्यादा बिके ये, उस हिसाब से सर्विस जो रहती है ज्यादातर कंपनीज की अभी भी इतनी खास नहीं है। कई सारे लोगों को आज भी यहाँ पर दिक्कत आती है। खैर ये प्रॉब्लम आने वाले दो तीन साल में सॉल्व हो जाएगी। धीरे धीरे जब लोग इसको देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, सीखेंगे, इसकी टेक्निकलिटीज को समझने लगेंगे, क्योंकि आइस व्हीकल से थोड़ा लगे, उसके बाद चीजें यहाँ पे काफी ज्यादा क्लियर अप हो जाएंगी। खैर ये सारी चीजें यहाँ पे टू व्हीलर के साथ चल रही थी।
और इंडिया में मैं देख रहा हूँ कि हर साल धीरे धीरे इलेक्ट्रिक टू व्हीलर का प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो रहा है। प्लस यहाँ पे जो पेट्रोल टू व्हीलर से उनकी सेल्स अब यहाँ पे थोड़ा गिरना यहाँ पे शुरू हो गई है। और धीरे धीरे कई सारी बड़ी कंपनी जिन्होंने अभी तक अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं निकाले थे, वो भी आने वाले समय में निकालने वाली है। जैसे कि बात करें होंडा की इलेक्ट्रिक एक्टिवा के बारे में भी सुना जो 2025 में यहाँ पे आ सकती है। ऐसे ही कुछ स्टार्टअप है वो भी यहाँ पे लगे हुए हैं। तो देखा है तो हमने जो स्कूटर, स्कूटी ये वाला जो सेगमेंट होता है, चलो वो क्रैक कर लिया, जिसके अंदर अच्छी बात है कि जो टॉप टीयर ब्रांड है वो अपनी लिस्ट में आ गए, लेकिन और जो रीब्रांडेड ElectricScooter जो चाइना से माल लेके असेंबल करके बेच रहे थे वो धीरे धीरे मार्केट से गायब होते हुए जा रहे हैं। लेकिन बात करें आपकी मोटरसाइकिल का क्या, चलो टू व्हीलर में बात करें तो सिर्फ स्कूटर नहीं होता, इंडिया में मेजोरिटी जो टू व्हीलर जो बिकता है ना वो लिटरली स्प्लेंडर बिकती है। और हीरो की जो स्प्लेंडर होती है वो इसलिए बिकती है क्योंकि उसके टायर्स अच्छे हैं, आप किसी विलेज में जा रहे हो आसानी से चलाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ऑफ रोडिंग करनी है वो कर लेगी, एवरेज भी अच्छा देगा, एक्टिवा से ज्यादा यूजफुल लगती है, इसलिए वो मार्केट के अंदर एक रिलायबल ब्रांड के रूप में रुकी हुई है। और इसी के चलते मार्केट के अंदर ElectricBike का भी कोई एक ऐसा कंसेप्ट नहीं था। देखा जाए तो इंडिया की जो सबसे पॉपुलर ElectricBike है वो है रिवोल्ट। ये वो कंपनी है जिसे शुरू किया था माइक्रोमैक्स के को फाउंडर राहुल शर्मा ने। आज के समय ये कंपनी ओन करती रतन इंडिया। ये कंपनी ने अब जाके इसको थोड़ा सा स्टैब्लिश किया है और रिवोल्ट अब थोड़ी सी पॉपुलर हुई है। प्लस अब जाके इन्होंने नए प्रोडक्ट्स निकाले जिनकी कीमत पिचहत्तर हजार अस्सी हजार है, यानी स्प्लेंडर के बराबर के प्रोडक्ट्स अभी आए हैं इनके मार्केट के अंदर, जो कि देख के काफी अच्छा लगता है कि मास मार्केट ElectricBike अब धीरे धीरे आ रही है। इसके साथ ही हाल ही में ओला इलेक्ट्रिक ने भी ओला की रोडस्टर और रोडस्टर एक्स को निकाला जो पिचहत्तर हजार रुपए से लेके एक लाख रुपए तक के सेगमेंट में जाती है और मेजोरिटी Bikes का जो सेगमेंट होता है वो कवर है। हालांकि Bikes एग्जैक्टली में कैसी होंगी, क्या अलग होगा इनमें, वो एक देखने वाली बात होगी, क्योंकि अभी भी एक ऐसा मार्केट है जिसे यहाँ पे किसी भी कंपनी ने सॉल्व नहीं किया। क्योंकि Bikes देखा जाए तो एक थोड़ा सा एंथुजियास्ट वाला सेगमेंट होता है और ग्लोबल लेवल पर भी इसको थोड़ा प्रीमियम एंथुजियास्ट या फिर जो बाइक के शौकीन होते हैं ना उनके लिए बनाया जाता है। इवन एक सरप्राइजिंग चीज बताऊं, ग्लोबल लेवल पर एक कंपनी है जीरो नाम की जो प्रीमियम ElectricBike बनाती है, लेकिन उसकी ElectricBikes इतनी ज्यादा पॉपुलर, इतनी ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है, लेकिन वो एक बेंचमार्क है कि वहां पे देखने को मिलती है। इंडिया में बात करें तो ElectricBikes देखा तो चलो ओला और इनकी तो आ गई, लेकिन एक इंडियन कंपनी स्टार्टअप है अल्ट्रा वॉलेट नाम का। ये कंपनी इंडिया के अंदर सुपर Bikes को बनाती है, वो भी इलेक्ट्रिक में। इनकी एक एफ सेवेंटी सेवन आती है, ये एक प्रीमियम सुपर ElectricBike है जो इंडिया में भी बनाते, इंडिया के बाहर भी बेचते। हाल ही में अल्ट्रा वॉलेट ने एफ नाइनटी नाइन सुपर बाइक को दिखाया था। इस ElectricBike की खास बात है कि ये टू पॉइंट नाइन सेकंड में zero to hundred kilometre per hour की स्पीड अचीव कर सकती है। ये चीज यहाँ पे इंडियन कंपनीज अचीव कर रही है, जो देख के बहुत अच्छा लगता है। इसके साथ ही Ather जैसी कंपनी भी ElectricBike के ऊपर काम कर रही है और जीरो कंपनी जिसके बारे में मैंने बताया, इसके साथ हीरो मोटोकॉर्प इंडिया के अंदर काम कर रही है, वो भी अपनी ElectricBike निकालेगी जिसकी टेस्टिंग ऑलरेडी चल रही है। कहने का मतलब है कि चलो बजट की ElectricBikes हो गई, आपने स्कूटर को थोड़ा मॉडिफाई कर दिया, बूट स्पेस हटा दिया, बेल्ट ड्राइव की जगह चेन ड्राइव आपने लगा दी, टायर बड़े कर दिए, बजट वाला सेगमेंट समझ में आ गया। लेकिन जो एक अच्छा प्रीमियम सेगमेंट होता है, इसमें क्वालिटी प्रोडक्ट मिलता है ना, वो भी यहाँ पर आने वाले हैं। ऐसी भी Bikes हैं यहाँ पे मौजूद और 2025 और 2026 में इस सेगमेंट का भी एक रिवोल्यूशन हम लोग यहाँ पर देखेंगे। इसके साथ ही बात करें तो इलेक्ट्रिक में एक और खास इंटरेस्टिंग चीज है जो इंडिया में मेजोरिटी जो ElectricVehicles बिकते हैं ना, आप लोग भी सरप्राइज हो गए, वो इलेक्ट्रिक Three Wheelers है। Three Wheelers वाला जो सेगमेंट है वो भी इंडिया के अंदर है, जहां पे ज्यादातर जो लोग हैं जो आपके ऑटो रिक्शा वाले होते हैं वो इलेक्ट्रिक Three व्हीलर के ऊपर इसलिए क्योंकि उनको एक तो को चलाने की कॉस्ट कम है और दिन भर अगर आप उसे चला रहे हो ना तो आप पेट्रोल और सीएनजी से बहुत ज्यादा पैसा वहां पे बचा सकते हो और फ्लीट के लिए बहुत ज्यादा सूटेबल चीज, जिस कारण से बजाज और महिंद्रा ने भी वहां पे निकाले। और इसी वजह से गवर्नमेंट को पता है कि ये सेगमेंट चल रहा है, ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे यहाँ पे काम हो रहा है, इसलिए यहाँ पे सब्सिडी दो ताकि ज्यादातर जो ऑटो रिक्शा वाले वो यहाँ पे शिफ्ट हो। इसके साथ ही जो कार्गो वगैरह ले जाते हैं वो भी, यहाँ तक कि कई सारी शहरों में जो बसेस होती है उनको भी इलेक्ट्रिक यहाँ पे किया जा रहा है, क्योंकि क्या रहता है बस का कि एक शहर में चलना है, दिन भर चलेगी, रात को आके चार्ज कर लेंगे, ये सिंपल से कंसेप्ट पे चल रही है। इसके साथ ही बात करें, कुछ लोगों का कहना होता है कि हाइड्रोजन का क्या होगा। हाइड्रोजन देखा जाए तो अभी के समय में कार्स के रूप में इतना सक्सेसफुल नहीं है, लेकिन यहाँ पे हाइड्रोजन का यूज ट्रक्स और बसेस के अंदर किया जा सकता है, क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ी के साथ एक छोटी सी दिक्कत है कि अगर आपको इलेक्ट्रिक बस को चार्ज करना है तो आपको 12-14 घंटे देने पड़ सकते हैं, लेकिन हाइड्रोजन वाली बस अगर आपको रिफिल करनी है कुछ ही मिनट्स में काम हो सकता है। इसलिए बसेस के अंदर, ट्रक्स के अंदर हाइड्रोजन बहुत अच्छा है। और हाँ, टेल पाइप जो इमिशन होता है वो जीरो होगा, लेकिन टेक्निकली वो एच टू ओ वाटर निकालती है हाइड्रोजन, तो हाँ वहां पर भी एक चीज हम देख सकते हैं। इसके साथ ही इंडिया में देखा जाए तो ElectricRevolution में अभी भी Charging की प्रॉब्लम है, लेकिन देखना है कि अभी जो नया मनी अलोकेट किया गया Charging इंफ्रास्ट्रक्चर का वो किस तरीके से यूटिलाइज होता है, किस तरीके से Charging की प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है, और बाकी सारी कंपनीज जो ElectricCar सब बना रही हैं वो कंज्यूमर को कैसे कन्विंस करती है। एक सरप्राइजिंग चीज देखी मैंने एमजी के अंदर, जहां पे उन्होंने विंडसर EV निकाली, उसके अंदर कहते हैं कि कार आप ले लो लेकिन बैटरी हम आपको लीज पर देंगे और उसकी अनलिमिटेड वारंटी है और आपको साढ़े तीन रुपए पर किलोमीटर पे करना पड़ेगा। वो भी एक तरीका, लेकिन इस टाइप की चीजें इंडिया में सॉल्व नहीं होंगी, क्योंकि इंडिया में लोग कहते हैं कि आप हमें ना एक बार में पूरी कार दे दो, कितना चलाना है चलाना नहीं चलाना वो मेरे ऊपर है, मैं पर किलोमीटर का पैसा आपको नहीं देने वाला। इसके साथ ही देखा जाए तो काफी बड़ी बड़ी कंपनीज भी यहाँ पे इलेक्ट्रिक में कूदने का प्लान है। हुंडई की बात करें तो इनकी प्रीमियम में तो आती है कार, लेकिन क्रेटा का भी EV निकालने का प्लान है 2025 की स्टार्टिंग में। मारुति सुजुकी अपनी एक EV car निकालने वाली है, वो भी सरप्राइजिंगली तब जब वो हाइब्रिड के ऊपर ज्यादा फोकस करते हैं। इसके साथ ही ये भी सुनने में आया कि महिंद्रा की भी मल्टीपल बॉर्न ElectricCars के ऊपर काम हो रहा है, प्लस महिंद्रा की थार का भी लोग ईवी बनाने का प्लान कर रहे हैं, वो भी एक सरप्राइजिंग चीज है। और टाटा जैसी कंपनी है वो तो ऑलरेडी यहाँ पे लीड कर रही है मार्केट में, लेकिन अभी भी जो बैटरी पैक ये लोग बना रहे हैं, जितने भी कार मेकर्स है ज्यादातर के चाइना या साउथ कोरिया से बनते हैं, बेसिकली सेल वाली चीज रहती है। तो वो एक चीज देखने की हम लॉन्ग टर्म में कैसे करते हैं, क्योंकि चाइना ने यहाँ पे मोनोपोली क्रिएट कर रखी है आपकी फोर व्हीलर इंडस्ट्री में, जिसके अंदर ज्यादातर जो फोर व्हीलर्स होते हैं वो चाइनीज कंपनीज के हैं। चाइना में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर कंपनीज है। बीवाईडी जो सबसे बड़ी कंपनी है चाइना की वो इंडिया में ऑलरेडी आती है। बीवाईडी सील कार मैंने देखी थी, इंडिया में टेस्ला लेवल की कार देते थे वो अराउंड फोर्टी लैक्स में। हालांकि कंपनी अभी इतनी पॉपुलर नहीं है, अपने पैर अभी जमा रही है। इसके साथ ही बात करें तो काफी सारी इंडियन कंपनीज और स्टार्टअप्स के पास एक मौका है यहाँ पे थोड़ा सा और ग्रो करने का और अपने आप को बेटर क्रिएट करने का, तो वो एक देखने वाली बात है। लेकिन हाँ, फोर व्हीलर का जो Electric Revolution आ रहा है उससे हम यहाँ पे अभी थोड़ा सा दूर है। मेरे को लगता है कि आने वाले पांच साल छह साल के बाद ये चीजें ज्यादा क्लियर होंगी। तब तक के लिए शायद जो पेट्रोल और जो हाइब्रिड्स होंगे वो शायद यहाँ पे बीच में इंटरमीडिएट यहाँ पे रहे। इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर्स में टाइम है, लेकिन टू व्हीलर्स में देखा जाए तो ग्रोथ यहाँ पे काफी अच्छी है, प्रोडक्ट्स भी यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से डेवलप हो रहे हैं और नई नई चीजें आपको देखने को मिल रही हैं। और आने वाले समय में सबके ऊपर आपको कवरेज मिलता रहेगा, सारी चीजें देखते रहेंगे कि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट क्या है। और लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं कि मैं पेट्रोल गाड़ी को छोड़ के इलेक्ट्रिक के पीछे क्यों जाता हूँ, क्योंकि सीधी बात है इलेक्ट्रिक में जाते हो तो आपको फीचर्स मिलते हैं, नई नई चीज़ें मिलती है। और एक बात अच्छी रहती है कि इलेक्ट्रिक गाड़ी ऐसी नहीं कि एक बार आपने ले ली तो आप उसे ज़िंदगी भर वैसे चलाते रहोगे, उसके अंदर अपडेट आते हैं, एडवांसमेंट आते हैं। और जो गाड़ी आपने डे वन पे ली, दो साल बाद तीन साल बाद डाउन द लाइन हो सकता है अपडेट आके वो बेटर हो जाए, उसके अंदर रेंज इंक्रीज हो सकती है, उसके अंदर सॉफ्टवेयर इन्हेंसमेंट आ सकते हैं, फीचर्स बढ़ सकते हैं। देखते हैं आने वाला जमाना यहाँ पे क्या रहता है। काफी सारी कंपनीज हैं। एक बात बता सकता हूँ, इंडिया में टू व्हीलर में तो मैंने देखा है कि कई सारी ऐसी कंपनी है जिन्होंने एक एक हजार इंजीनियर्स को अपने अंदर हायर कर रखा है। बाय द वे आप लोगों की प्रेफरेंस क्या रहेगी, इलेक्ट्रिक या फिर एक आइस या पेट्रोल डीजल कहते हैं, या फिर एक हाइड्रोजन वाली कार? ये बात नीचे कमेंट में जरूर बताना ना भूलना। और वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो के अंदर। Good bye.